ऑल राइट, स्वागत है आप सभी लोगों का Thursday Hacking Masala के एक नए एपिसोड के अंदर। आज के इस एपिसोड के अंदर मैं आप लोगों के साथ इंडियन गवर्नमेंट के कुछ सर्विसेज की बात करने वाला हूं जो कि हमारी फील्ड से जुड़ी हुई है, हमारी फील्ड के अंदर बहुत ही यूजफुल है, बग हंटर के लिए बहुत ही यूजफुल है। उसके साथ साथ मैं आज आप लोगों के साथ और ऐसे बहुत सारे अमेजिंग रिसोर्सेज शेयर करने वाला हूँ जो कि शायद आप लोगों को हेल्प कर सकते हैं। तो देखते रहना इस वीडियो को एंड तक। वीडियो को स्टार्ट करता हूँ बिना किसी देरी के। Welcome back to Spin The Hack, this is Cyberzeel, ये है Thursday hacking Masala. So without further ado let's exploit. Okay okay, तो अगर अभी आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो और अगर आप वीडियो एंजॉय करते हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do consider subscribing my channel. बहुत सारे लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियोस ऐसे ही देखते हैं। और अगर सब्सक्राइब नहीं भी कर रहे हो तब भी अगर वीडियो पसंद आती है please do like the video और नीचे कमेंट करो। उस चीज़ों से मोटिवेशन मिलता है हम जैसे क्रिएटर्स को जो अभी एक बडिंग क्रिएटर्स हैं। एनीवेज, तो यहाँ पर हम शुरुआत करते हैं हमारे Twitter सेक्शन, Article सेक्शन की। Article सेक्शन और Twitter सेक्शन शुरू करूँ उसके पहले मैं आप लोगों को अनाउंस करना चाहता हूँ that Spin The Hack has now an official Android application जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहाँ पर जाकर डाउनलोड करके हमारा जो नया penetration testing, network penetration testing और Ethical Hacking का जो लाइव क्लास ट्रेनिंग आने वाला है उसमें अटेंड कर सकते हैं, कम्युनिटी में जुड़ सकते हैं और आगे चल के बहुत सारे अपडेट्स आएंगे। ये हमारा सबसे पहला रिलीज है, आप डाउनलोड करके यहाँ पर कुछ रेटिंग्स दे सकते हैं ताकि इस एप्लीकेशन को बूस्ट मिले एंड्रॉइड प्ले स्टोर के ऊपर। बात करता हूँ हमारे Twitter सेक्शन की। तो यहाँ पर सबसे पहले ट्वीट की मैं बात करता हूं जो किया है चैड एम क्रोवेल ने, ठीक है। ये यहाँ पर ट्वीट के अंदर बता रहे हैं Linux एंड Docker Fundamentals के बारे में। ये कोई security नाम का कोई टॉपिक नहीं है, बट यहाँ पर जो चीज़ बताई जा रही है वो हम security researchers को बहुत मदद करती है। Linux हमारा डे टू डे यूज है, Docker भी एक बहुत ही अच्छी स्किल है जो कि एक अगर हैकर के पास है तो वो बहुत ही अच्छा हैकर कहला सकता है। तो आप उसके फंडामेंटल्स इस लाइव वेबिनार के अंदर से अटेंड कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये होने वाला है जुलाई की ग्यारह तारीख को और आज हो रही है प्रोबेबली सेवेंथ जुलाई, तो अगले चार पांच दिन के अंदर ये होने वाला है। आप इसको चेक कर सकते हैं और अगर वहां पर पूछा जाए किसने रेफरेंस दिया तो बता सकते हैं Spin The Hack YouTube channel से मैं वहां पर आया हूं। मैं भी वहां पर होऊंगा, मैं आपको देखता हूं वहां पर आप हो कि नहीं हो, ठीक है। तो ये आप अटेंड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर होगी। चलिए बात करता हूं ट्वीट नंबर टू की। तो यहां पर सेकंड ट्वीट किया है अमित रंजान ने। अमित रंजान यहां पर बात करते हैं जो नई सर्विस डिजी लॉकर की आई। आप सब जानते हैं डिजी लॉकर इंडिया का एक गवर्नमेंट एप्लीकेशन है जिसके अंदर आप अपने डॉक्यूमेंट स्टोर कर सकते हो, जैसे कि लाइसेंस नंबर, आपके गाड़ी का जो भी rce वगैरह होता है वो आप वहां पर स्टोर कर सकते हैं, आपके Aadhaar card details, passport details वगैरह आप डिजी लॉकर के अंदर स्टोर कर सकते हैं ताकि आप लोग उसको हर जगह कैरी ना करो तब भी वो चलेगा, आप डिजिटल फॉर्म में अपनी चीज़ों को रख सकते हैं। तो डिजी लॉकर एक आपकी ऑनलाइन आइडेंटिटी है इंडिया के अंदर।
ठीक है, तो यहाँ पर जैसे आप लोगों ने देखा होगा जब आप किसी फेस किसी भी वेबसाइट पे जाते हो वहाँ पर नीचे होता है log in with Google, log in with Facebook. तो अब से इंडिया की जितनी भी गवर्नमेंट साइट्स है उसके अंदर इस तरीके का बटन आपको देखने को मिलेगा, जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं log in with DigiLocker. तो डिजी लॉकर एक इंडियन गवर्नमेंट साइट का एस एस ओ ऑथेंटिकेशन बन चुका है। एस एस ओ ऑथेंटिकेशन के बारे में जानते ही आप सब, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, आप सब जगह देखते हैं और इसके अंदर बहुत सारी वल्नरेबिलिटीज़ भी आती है ना। इशारा काफ़ी है सभी लोगों के लिए, तो आप इसको जाकर देख सकते हैं। That's wonderful, Indian government has done a fantastic job over here. ठीक है, चलिए बात करता हूं मैं ट्वीट नंबर थ्री की। सो ट्वीट नंबर थ्री बहुत ही इंटरेस्टिंग है बग हंटर्स के लिए। जो भी बग हंटर्स है, शायद आप लोगों ने कभी ये चीज़ एक्सपीरियंस करी होगी कि कई बार हम लोगों को क्या है ना, हमको आईडी पासवर्ड्स वगैरह मिल जाते हैं जब हम सोर्स कोड देख रहे होते हैं या फिर हम burp suite के अंदर कभी कुछ हमको दिख जाता है, कभी कुछ लीक हो जाता है। वहाँ पर अगर आपके पास आईडी पासवर्ड्स आ जाते हैं और अगर आप जानते हैं कि आपकी जो कंपनी है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप काम कर रहे हैं, कोई भी कंपनी उठा लेते हैं माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम के साथ, ठीक है, तो माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम एक कंपनी है जो अपनी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम जो है ना वो अपनी कंपनी के लिए दूसरी एक वेबसाइट का भी यूज़ करती है जहां पर उनके कस्टमर सपोर्ट्स काम करते हैं, तो उसका नाम है zendesk डॉट कॉम। ज़ेनडेस्क एक ऐसी जगह है जहां पर हम वो देखते हैं ना, आप जब कंप्लेन करते हो किसी वेबसाइट पर तो एक टिकट जनरेट होती है, वो टिकट फिर उनके कस्टमर, उनके सेल्स के पास जाती है, वहां पर वो देखते हैं कि आपकी क्या कंप्लेंट है, फिर आपको ईमेल आता है, तो वो टिकट जनरेट प्लेटफॉर्म है ज़ेनडेस्क। तो वो बहुत सारी कंपनीज यूज़ करती है। तो कई बार हमको आईडी पासवर्ड वगैरह ऐसे ही कोई कंपनी के मिल जाते हैं, जैसे ज़ेनडेस्क है, जैसे कुछ कोई और यूज़ कर रहा होगा, ठीक है, तो अगर उसके आईडी पासवर्ड्स मिलते हैं तो हम उसको जो वेबसाइट के आईडी पासवर्ड मिला उस वेबसाइट पे जाके लॉगिन कर सकते हैं, ज़्यादा हम उनकी तरफ से हम लॉगिन हो जाए, लेकिन उन वेबसाइट्स के Login Page हमको फाइंड करने पड़ते हैं। तो ये गिटहब रेपो है जहां पर आप देख रहे हैं ऊपर लिखा हुआ है, पढ़ो तो आप समझ जाओगे। सेकंड लाइन में पढ़ रहा हूँ, I realise that such credentials could work on other important cloud services. I started collecting a list of popular services which might have high value in case of improper access. तो यहाँ पर बहुत सारे लिस्ट हैं पॉपुलर सर्विसेज के जहाँ पर आप अपने डिफॉल्ट क्रेडेंशियल्स जो आपको मिले हैं कहीं ना कहीं से उसको यूज़ कर सकते हैं। फैंटास्टिक चीज़ है, जो इंटरमीडिएट है उनको पता चल गया होगा ये कहाँ पर यूज़ होगा, जो बिगिनर्स हैं उनको शायद ना समझ में आए तो ये अपने बुकमार्क कर लो, फ्यूचर में आपको ये चीज़ काम लगेगी। तो यहाँ पर खत्म करते हैं हमारा Twitter सेक्शन। अगर अभी तक आप वीडियो को देख रहे हैं कमेंट में जाकर बताओ कि आप वीडियो अभी तक देख रहे हैं। इन चीज़ों से मुझे मोटिवेशन मिलती है और कुछ नहीं होने वाला, ठीक है, उससे बस मुझे मोटिवेट करोगे आप लोग। तो जाकर अगर मेरा काम अच्छा लगता है तो कमेंट कर सकते हैं, उसके लिए I am thankful for you to you, right. चलिए बात करते हैं हमारे Article सेक्शन की। Article में तो और बहुत बढ़िया चीज़ है यार, मैं दिखाता हूँ। चलो, तो Article नंबर वन यहाँ पर है अजीज आई आई अमन द्वारा किया गया है, राइट। इफ आई होप मैं आपका नाम सही ले रहा हूँ अजीज। तो यहाँ पर ये बात करते हैं exposing millions of voter ID card users detail. तो हमारे वोटर आईडीज जो हैं, ठीक है, तो वोटर आईडीज के जो कार्ड डिटेल्स होते हैं उसको यहाँ पर एक्सपोज किया गया है। And this is fantastic, I need to show you कि क्या है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर एक वेबसाइट थी नेशनल वोटर्स सर्विस पोर्टल, ठीक है। तो इस वेबसाइट के ऊपर आप देखेंगे गवर्नमेंट वेबसाइट है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एपिक नंबर की एक फील्ड थी। आप यहाँ पर अपना प्रोफाइल बना सकते हो और उस प्रोफाइल के साथ अपने आधार, अपने वोटर आईडी को लिंक कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर एपिक नंबर जो है वो वोटर आईडी होता है, तो वहाँ पर आप वोटर आईडी डालोगे और जो आप अकाउंट बना रहे हो उस अकाउंट के साथ वो वोटर आईडी लिंक हो जाएगा। तो यहाँ पर जो वोटर आईडी है उस वोटर आईडी को इस तरीके से तोड़ा गया है, ठीक है। R D H, W R I, D T N और ये जो वर्ड्स हैं वो पहले होते हैं और जो पीछे, पीछे की साइड जो नंबर्स होते हैं वो रैंडम गैसेबल नंबर्स होते हैं, ठीक है। आगे आर डी एच वगैरह ये चार पांच में से कोई एक होगा और पीछे रैंडम गैसेबल नंबर्स होंगे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने आगे का जो पार्ट है वो तो नॉर्मल है, वो तो फिक्स है, लेकिन पीछे के जो नंबर्स हैं उनको ब्रूट फोर्स करवाया। आगे देखो अभी क्या हो रहा है, ब्रूट फोर्स करवाया तो उनको यहाँ पर बाय लक यहाँ पर बैकएंड में कोई रेट लिमिटिंग वगैरह नहीं था, तो इनको यहाँ पर ब्रूट फोर्सिंग करते समय सभी लोगों के वोटर्स आईडी मिल गए, ठीक है। तो वो वोटर आईडीज क्रिएट करते गए ब्रूट फोर्सिंग में, वोटर आईडीज उनको मिल गए। अब उन्होंने क्या किया, जो वोटर आईडीज उनको मिले दूसरे लोगों के, उन वोटर आईडीज को फिर उन्होंने इस पाइथन स्क्रिप्ट की मदद से चेक करवाया कि क्या वो वोटर आईडी सही है या गलत है। आप देख रहे हैं यहाँ पर not valid ID, not valid ID, और ये पाइथन स्क्रिप्ट उन्होंने खुद लिखी होगी, माई जैसे मेरा यहाँ पर गैस लग रहा है, और पाइथन इसलिए मदद करता है हैकर को, आप अपनी स्क्रिप्ट इस तरीके से लिख सकते हो। तो यहाँ पर जब उनको वैलिड आईडीज़ मिल गई, जो भी वैलिड वोटर आईडीज़ हैं वो उनको मिल गई, उन्होंने फिर क्या किया, उन वोटर आईडी से अकाउंट बनाए, ठीक है, उन वोटर आईडी से डुप्लीकेट अकाउंट बनाए और उन्होंने सक्सेसफुली दूसरों के वोटर आईडी को यूज़ करके अपना खुद का प्रोफाइल बना लिया, ठीक है। तो अपने प्रोफाइल के साथ दूसरों का वोटर आईडी लिंक करना गवर्नमेंट वेबसाइट पे, that's horrible thing for any country out there. तो ये बहुत ही बड़ी वल्नरेबिलिटी हो सकती है। तो ये मुझे अच्छा लगा शेयर करूँ तो मैंने कर दिया। चलिए बात करते हैं Article नंबर टू की। सो Article नंबर टू, यहाँ पर एक लिंक्डइन का पोस्ट है जो किया है एंटन थर्सीमैन थर the R C E man, okay the R C E man, नाम बहुत अजीब होता है एनीवेज। तो यहाँ पर ये किसी और का ट्वीट रीस, किसी और का पोस्ट रिशेयर कर रहे हैं जिनका नाम है जे कैम। ये बेसिकली Template Injection है। Template Injection की मदद से एस एस आर एफ किया जा रहा है। आप सभी लोगों ने देखा होगा कितनी सारी वेबसाइट्स है जहां पर आप लोग पीडीएफ जनरेट करवा सकते हो, राइट। पीडीएफ जनरेट होती है, आपने मान लो कि आपने जो ऑर्डर किया, ठीक है, वो ऑर्डर्स की डिटेल फिर पीडीएफ में जनरेट होकर आपको मेल कर दी जाती है। तो ये जो पीडीएफ जनरेट हो रही है वो पीडीएफ कहाँ से जनरेट हो रही है, आपका जो ऑर्डर का डेटा है, ठीक है, उस ऑर्डर के डेटा को लेकर पीडीएफ में डाला जा रहा है, पीडीएफ जनरेट होकर आपको मेल किया जा रहा है। तो यहाँ पर आप एसएसआरएफ कर सकते हैं। आप लोग क्या कर सकते हैं, जो पीडीएफ बन रही है ना, जैसे कि ये, ये कोड है, ठीक है, तो ये टेम्पलेट है, ठीक है, ये टेम्पलेट के अंदर उन्होंने एसएसआरएफ का पेलोड डाल दिया, ठीक है। तो ये एक टेम्पलेट, ये जो पेलोड तैयार हुआ, ये Template Injection अगर वीडियो देखना चाहते हो मैंने बनाई है, आई बटन में लिंक दे दूंगा Template Injection कैसे काम करता है। तो Template Injection के पेलोड में इन्होंने एक एसएसआरएफ की लिंक डाली जो कि लोकल होस्ट से डेटा को लेकर आएगी, ठीक है। तो उन्होंने उस लिंक को, मतलब ये AWS को यूज़ कर रहे थे, तो यहाँ पर लोकल होस्ट की जगह पर AWS का आईपी एड्रेस डाला और फिर ये AWS security की बात है, जिनको पता है उनको पता चल गया होगा, ठीक है। और उन्होंने उस पीडीएफ के अंदर फिर के क्रेडेंशियल्स को देखा, ठीक है। तो जब भेजते हैं तो वो टेम्पलेट रेंडर होता है, टेम्पलेट जब रेंडर होने गया तो उसके अंदर SSRF का पेलोड था, वो वहाँ पर वल्नरेबल था, तो उनको डेटा मिल गया। बहुत सारे लोगों को आइडिया लग गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। चलिए बात करते हैं Article नंबर थ्री की। तो Article नंबर थ्री यहाँ पर आप लोगों के लिए एक नॉलेजेबल रिसोर्स हो सकता है, DDoS अटैक 2022, ठीक है। क्वार्टर टू 2022 के क्वार्टर टू में जो DDoS अटैक के ट्रेंड्स हो सकते हैं आगे आने वाले टाइम के अंदर, आपने देखा होगा कई बार जैसे कि अभी क्लाउड फ्लेयर जो है वो डाउन हो गया था, ठीक है। आपने ऑब्जर्व किया होगा हमारी वेबसाइट और मिलियंस ऑफ डिफरेंट वेबसाइट, क्योंकि क्लाउड फ्लेयर बहुत सारे लोग यूज करते हैं, तो वो सारी वेबसाइट जो है वो डाउन हो चुकी थी क्योंकि क्लाउड फ्लेयर के ऊपर कुछ हुआ था। तो ऐसे DDoS अटैक्स बहुत सारे होते रहते हैं। तो उन DDoS अटैक्स का ट्रेंड यहाँ पर बताया गया कि भाई किस तरह का DDoS अटैक होने की संभावना है इस 2022 के क्वार्टर टू में, यानी कि जुलाई के बाद वाले महीनों में, राइट। तो ये आपको जानना चाहिए एज ए हैकर, आपको पता होना चाहिए कि ट्रेंड्स क्या क्या आ रहे हैं, और ये मैं आपको यहाँ पर बताता रहता हूँ जैसे जैसे चीज़ें नई नई आती है आपको इस चैनल के ऊपर सब कुछ इस Thursday Hacking Masala के थ्रू देखने को मिलता रहता है। तो ये मैं पढ़ के कुछ नहीं कर सकता, मैंने पढ़ लिया, मैं आपके लिए बता रहा हूँ। ये रिसोर्स आप पढ़ सकते हैं, थोड़ा सा टाइम लगता है, आपको नए आइडियाज़ मिलेंगे, आपका जो माइंड है वो डेवलप होगा एज अ हैकर पर्सपेक्टिव। तो ये है वीडियो आज का Thursday Hacking Masala. I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आप लोगों ने एंड्रॉइड एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करी तो कर लो, थोड़े से वहाँ पर रेटिंग रिव्यूज़ अपने हिसाब से जो भी आपको लगता है वो कर सकते हैं, वो हमें मदद करेगा आगे बढ़ने के लिए। आप बस यही कर सकते हो और हम आपके लिए बहुत सारी चीज़ें करते रहेंगे। तो फिलहाल की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, मैं मिलूंगा आप लोगों को अगली वीडियो के अंदर। तब तक के लिए stay secure guys, keep smiling, peace.